हेलो एवरीवन, ये है AutoCAD tutorial सीरीज़। इस वीडियो में हम सबसे पहले ऑटोकैड के सारे कमांड सीखेंगे, उसके बाद हम उन कमांड की हेल्प से प्रोजेक्ट सीखेंगे। हम कमांड इसलिए आपको सीखने चाहिए कि ऑटोकैड का कोई भी वर्जन आए तो आपको ढूंढना ना पड़े कि लाइन कमांड कहाँ है, लाइन के लिए आइकन कहाँ है या किसी और टूल्स के लिए कहाँ जाना है, क्योंकि ये चेंज होते रहते हैं। इसलिए कमांड बेस्ट है। ऑटोकैड का आप कोई भी वर्जन यूज़ कर सकते हैं इन कमांड की हेल्प से। तो देखिए मेरे पास लिस्ट है, पूरे जितने भी कमांड ऑटोकैड में होते हैं उन सभी की लिस्ट है। अब इसमें सबसे पहला कमांड है आपका लाइन कमांड, जो एल प्रेस करने से स्टार्ट होता है। Line, it can be use for making simple lines in AutoCAD. अगर ऑटोकैड में मैं एल प्रेस करूं और एंटर करूं तो यहाँ पे हमारा ये पूछेगा जो लाइन ड्रॉ करनी है उसका फर्स्ट पॉइंट। और आप जो ये जो देख रहे हैं यहाँ पर जो कुछ वैल्यूज़ दिखाई दे रही है, यह है कोऑर्डिनेट सिस्टम। यहाँ पे ये ज़ीरो ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो है एक्स और वाई, और यहाँ पे माउस का कर्सर है तो एक्स और वाई से इतनी दूरी पे एक्स है और ये वाई है, ठीक है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे ले आता हूँ तो ये लगभग ज़ीरो हो जाएंगे। इसको उठा के अगर मैं यहाँ पे देखिए लगभग ज़ीरो होते आ रहे हैं, तो कहीं भी मैं एक पॉइंट ले सकता हूँ। मैंने यहाँ पर क्लिक किया, फर्स्ट पॉइंट आ गया है। अब देखिए सेकंड पॉइंट लाइन का ये आ गया है। यहाँ पे क्लिक करके अब मैं एक और लाइन इसी तरह से मैं क्लिक करता जाऊँगा और लाइन ड्रॉ होती जाएगी। अगर मुझे इस फंक्शन से हटना है, लाइन ड्रॉ करने के फंक्शन से, कर्सर से हटना है, तो कीबोर्ड में E S C escape button press करोगे तो ये हट जाएगा। और दोबारा से अब दोबारा एल प्रेस करने की आपको ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप यूज़ कर चुके हो लाइन कमांड। लास्ट कमांड जो तो लाइन था, तो एंटर मारेंगे दोबारा से एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ है कि जब हम लाइन कमांड एंटर कर रहे हैं तो यहाँ पे लिखने को आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है कि लाइन कमांड टाइप कर सकते हैं। कभी-कभी आपके माउस में यहाँ पे कुछ लिखने को नहीं आएगा, ठीक है। वो क्यों होता है? क्योंकि डायनामिक इनपुट हमारा ऑफ होता है। देखिए ये जो है हमारा ये ये डायनामिक इनपुट है। अगर मैं इसे ऑफ कर देता हूँ, अब देखिए लाइन में प्रेस करूँगा तो कर्सर के पास लाइन प्रेस, लाइन एल लिखा नहीं आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो आपको इसको डायनामिक से इनपुट से ऑन ऑफ कर सकते हैं। अब मैं ऑन कर देता हूँ तो अब माउस के कर्सर के साथ में जो भी टाइप करेंगे वो आएगा, ये देखिए, ठीक है। तो फर्स्ट कमांड हमारा लाइन कमांड था, ये हो गया। सेकंड कमांड है हमारा C, circle command. It is the command use for making circle in AutoCAD. C press करना है, एंटर, उसके बाद क्लिक करना है कहीं पर भी, और जैसे माउस को ड्रैग करेंगे तो रेडियस देखिए यहाँ पे देखिए लाइन है यहाँ से यहाँ तक, ये रेडियस इंक्रीज हो रही है माउस को ड्रैग करने पे। तो यहाँ पे अगर मैं रेडियस डाल दूँ 300 तो 300 का आपके पास सर्कल बन जाएगा। दोबारा से सी प्रेस एंटर, अगर आप डाउन की प्रेस करेंगे तो ये जो तीन ऑप्शन है ये बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। डाउन की से जो तीन ऑप्शन आ रहे हैं बाद में हम डिस्कस करेंगे।
सबसे पहले आप बेसिक चीज़ सीखिए, सर्कल सी एंटर और कहीं पर भी क्लिक कीजिए और रेडियस ही आपके पूछेगा। अगर आपको डायमीटर डालना है तो जब आप सर्कल का एक पॉइंट सेंटर पॉइंट सेलेक्ट कर सके और माउस को ड्रैग करो तभी आपको डाउन की प्रेस करना है और यहाँ पे डाया या फिर डी प्रेस कर देना। देखिए सी एंटर क्लिक किया, डी एंटर, अब डाया पूछ रहा है। देखिए ये देख रहे हैं आप यहाँ पे डॉट डैश डैश लाइन है, ये डाया की आ रही है अब। ठीक है, अब यहाँ पे डाल देते हैं हम 300 डाया। तो इस तरह से हम सर्कल यूज़ करते हैं। नेक्स्ट कमांड है P L line, poly line. देखिए इसमें क्या होता है, जब मैंने ये लाइन से डायग्राम बनाया तो इसमें एक एक लाइन अलग अलग है, लेकिन अगर मैं पी एल प्रेस करूँगा, पी एल एंटर, उसके बाद मैं कुछ भी बनाता हूँ क्लिक करते करते और इस कमांड से हटने के लिए एस्केप बटन, तो ये पूरी एक ही लाइन है। देखिए मैंने यहाँ सेलेक्ट किया तो ये पूरी सेलेक्ट हो गई, इसी को बोलते हैं पॉली लाइन। नेक्स्ट है रेक्टेंगल बनाने के लिए आपका आर ई सी। तो मैंने ये जो स्क्रीन को इधर उधर मूव कर रहा हूँ, ये माउस का जो स्कोरल है घुमाते हैं जिसे आप, उसको प्रेस करता हूँ तो ये हैंड आ जाता है, फिर माउस को उठा के इसको स्क्रीन को इधर रख दिया, यहाँ आ गया। तो रेक्टेंगल के लिए R E C enter, first point, और उसके बाद ड्रैग करना है। देखिए आप यहाँ पे दो चीज़ें दिखाई दे रही, लेंथ और विड्थ। ठीक है, पहले मैं डालता हूँ लेंथ, लेंथ डाल दी मैंने वन थाउजेंड। उसके बाद टैब बटन प्रेस करना है आपको कीबोर्ड का, तो विड्थ पूछेगा, ये विड्थ में डाल देते हैं फाइव हंड्रेड। ये रेक्टेंगल बन गया आपका टेन थाउजेंड बाई फाइव हंड्रेड। ठीक है, नेक्स्ट कमांड है आपका पॉल, पॉली लाइन बनाने के लिए। This command can be use to make polygon with minimum three side और maximum one thousand two hundred twenty four sides. Three minimum three side से ऊपर को ही नीचे को हम पॉलीगन बोल ही नहीं सकते, तो इसीलिए तो पॉलीगन के लिए P O L enter, number of side पूछ रहा है, हमने फाइव डाल दी, एंटर। उसके बाद हमने क्लिक किया, अब दो ऑप्शन पूछ रहा है, जो फर्स्ट ऑप्शन क्या है इनर से लेगा रेडियस, और सेकंड ऑप्शन क्या है आउटर से। अगर मैं इनर से वाला लेता हूँ तो देखिए दोबारा बनाते हैं, सिक्स साइड ले लेता हूँ, इनर, यहाँ पे देखिए रेडियस इनर से रेडियस ले रहा है और ये कॉर्नर पे है। अगर मैं दूसरा ऑप्शन लेता हूँ तो रेडियस यहाँ से लेगा। ठीक है, ये सिक्स है, दोबारा से लेते हैं और इस बार लेते हैं हम दूसरा वाला ऑप्शन। देखिए दूसरा वाला ऑप्शन, अब देखिए ये अब रेडियस को यहाँ से यहाँ तक ले, पहले वाले ऑप्शन में कॉर्नर से ले रहा था, यही डिफरेंस है। ये बन गया पॉलीगन। ठीक है, तो ये पांच कमांड बिल्कुल बेसिक से हो चुके हैं। अब इनको इरेज करना है, स्क्रीन को क्लियर करना है, तो E R A erase enter, और इस पूरे को सिलेक्ट करना है एंटर। अच्छा, एक पॉलीगन बनाते हैं और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा इसमें।
पॉलीगन में नहीं बता पाऊँगा, वो किसी और स्ट्रक्चर में बताएंगे। जैसे कि लाइन कमांड लिया मैंने और ये कोई स्ट्रक्चर बनाया ड्राइंग। देखिए अब अगर मैं इस लाइन पे क्लिक करता हूँ तो ये लाइन सेलेक्ट होगी, इस पे क्लिक करता हूँ तो ये भी सिलेक्ट हो जाएगी, एस्केप बटन से अनसेलेक्ट हो जाएगी। लेकिन अगर मैं कहीं क्लिक करके माउस को ड्रैग करता हूँ, मैं ड्रैग में देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और मैं लेफ्ट की ओर ले आ रहा हूँ तो ये ग्रीन दिखाई दे रहा है। इससे होगा क्या कि अगर छोटा सा पोर्शन भी उस ग्रीन में आएगा तो पूरी लाइन सेलेक्ट हो जाएगी। दोबारा देखिएगा, मैंने यहाँ क्लिक किया, माउस को ले आ रहा हूँ मैं लेफ्ट में, मैंने यहाँ क्लिक किया और माउस को ले गया मैं ड्रैग करता हुआ लेफ्ट में, और देखिए ग्रीन पोर्शन में ये इतनी लाइन सेलेक्ट है और ये इतना आ रहा है। इसका मतलब ये लाइन पूरी की पूरी सिलेक्ट हो जाएगी, यहाँ तक सिलेक्ट हो जाएगी। ठीक है, देखते हैं, ये देखिए। लेकिन अगर, अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ और लेफ्ट में ले जाऊँ, राइट में ले जाऊँ, तो देखिए एक तो ग्रीन आ रहा है, मैंने क्लिक यहाँ किया है और इस डायरेक्शन में ले आ रहा हूँ। और अगर मैं इस लाइन पे देखिए लाइन इस ग्रीन पोर्शन में है लेकिन क्लिक कर रहा हूँ तो सिलेक्ट नहीं हो रही है। जब हम ड्रैग करते हैं राइट में तो जो स्ट्रक्चर सेलेक्ट करना पूरा उसके अंदर आना चाहिए। देखिए इसमें ये लाइन तो पूरी कवर हो रही है, ये लाइन पूरी कवर हो रही है इस एरिया में, लेकिन ये लाइन आधी आ रही है। तो सिलेक्ट कौन सा ऑप्शन हो, लाइन होगी, ये वाली केवल। ये देखिए, तो ये माउस को ड्रैग लेफ्ट और राइट का ऑप्शन है। आज के लिए इतना ही। इस वीडियो में मैंने पांच कमांड बेसिक कमांड सीखे। इसी तरह हम आगे फिर पांच कमांड, फिर आगे और आगे, इस तरह पांच कमांड सीखते जाएंगे और जब प्रोजेक्ट करेंगे तो हम और अच्छे से ऑटोकैड को सीख सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी वेबसाइट W W dot engineers for civil dot com पर जाकर आप और इन्फॉर्मेशन civil Engineer से रिलेटेड ले सकते हैं। Thank you.
जो मेरी वेबसाइट है वो है W W dot engineers for civil dot com. ये मेरी वेबसाइट है। यहाँ पे आप देखिए ऑटोकैड की ट्यूटोरियल सीरीज़ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑटोकैड की ट्यूटोरियल सीरीज़ मिल जाएगी आपको। यहाँ पे अबाकस की, यहाँ पे सैप 2000, यहाँ पे etabs, Microsoft project, STAAD Pro, MATLAB, और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको बुक्स मिल जाएगी। ठीक है, यहाँ पे गेट की प्रिपरेशन कैसे करें और यहाँ पे ये वीडियोज़ हैं। जैसे आप रिविट आर्किटेक्चर का ट्यूटोरियल सीरीज चाहते हैं हिंदी में, इंग्लिश में भी मिल जाएंगे, आप सर्च करोगे तो इसी पे ये देखिए आगे, और यहाँ से आप प्ले कर सकते हैं इस तरह। और इस वेबसाइट को नोटिफिकेशन के लिए आप यहाँ पे फॉलो आइकन पर क्लिक करके उसको फॉलो भी कर सकते हैं।
Hello everyone, Revit architecture tutorial में आपका स्वागत है और आज की वीडियो ट्यूटोरियल डे थ्री है। फर्स्ट
अगर आपको स्टैट प्रो से रिलेटेड बुक्स बाय करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे स्टैट प्रो बुक्स, ये देखिए स्टैट प्रो की बुक्स आ गई यहाँ पे, आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। ये इसी तरह से आप ई टैब से रिलेटेड बुक्स भी बाय कर सकते हैं। ई टैब हैंडबुक इस पर क्लिक करेंगे तो ई टैब बाय करने के लिए आ जाएगा।
तो इस वेबसाइट पे जाना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको ये वेबसाइट और ये ट्यूटोरियल पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें।